रूस का पहला निशाना मैं हूं, दूसरा मेरा परिवार, लेकिन हम यहाँ हैं, हमारी फौज, नागरिक भी, हम अपनी आज़ादी और देश की रक्षा कर रहे हैं। बेशक दुनिया ने हमें अकेला छोड़ दिया, इस वक्त हमें पनाह नहीं बल्कि हथियारों की ज़रूरत है। ये दम यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की का है, जो ताकतवर रूस के सामने जंग के मैदान में है। वो रूस जिसकी घुड़की पर न सिर्फ अमेरिका बल्कि नाटो भी सहमा है। आदाब, नमस्कार, मैं अतीक खान, आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। सेना की वर्दी में जंग के मैदान में ज़ेलेंस्की के जो बयान और तस्वीरें सामने आई हैं, उस पर पूरी दुनिया उनकी हिम्मत और हौसले को सलाम कर रही है, खास करके वे जिनका यकीन जंग के बजाय प्रेम और शांति पर है। 44 साल के ज़ेलेंस्की के राष्ट्रपति बनने की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। 2019 में सोवियत संघ के सिरमौर कहे जाने वाले यूक्रेन का राष्ट्रपति बनने से पहले वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की एक मशहूर कॉमेडियन और एक्टर हुआ करते थे। कीव में पैदा हुए ज़ेलेंस्की ने 17 साल की उम्र में प्रोफेशनल कॉमेडी शुरू कर दी थी। आमतौर पर अपने यहाँ इस उम्र के लड़के करियर की उलझन में ही फंसे होते हैं। ज़ेलेंस्की लॉ ग्रेजुएट है, लेकिन कॉमेडी और एक्टिंग को पेशे के तौर पर चुना। क्वार्टल 95 स्टूडियो, जो यूक्रेन का फिल्म प्रोडक्शन हाउस है, इसका एक मशहूर शो है सर्वेंट ऑफ पीपल। साल 2015 से 19 के बीच इस टीवी शो ने यूक्रेन में बेशुमार शोहरत बटोरी। सर्वेंट ऑफ पीपल में वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने यूक्रेन के राष्ट्रपति का किरदार अदा किया था। कौन जानता था कि रुपैले पर्दे पर राष्ट्रपति का किरदार निभाने वाले ज़ेलेंस्की हकीकत में यूक्रेन के अगले राष्ट्रपति होंगे। आपको बता दें कि सर्वेंट ऑफ पीपल यूक्रेन का एक राजनीतिक दल भी है, जिसके नाम से ये शो बना था। 2019 के आम चुनावों में ज़ेलेंस्की के राष्ट्रपति पद की दावेदारी को जनता ने सिर आंखों पर लिया और 72% से ज़्यादा वोट देकर उन्हें अपना राष्ट्रपति चुन लिया। राष्ट्रपति बनने के 3 साल के अरसे में ज़ेलेंस्की यूक्रेन की आवाम के दिलो दिमाग पर छा गए और अपने देश की स्वतंत्रता, रक्षा और तरक्की की कोशिशों में जुट गए। अमेरिका और नाटो से नज़दीकी बढ़ाई, जो रूस को रास नहीं आई और वो यूक्रेन की घेराबंदी में जुट गया। करीब 4.5 करोड़ की आबादी वाला यूक्रेन 1991 तक सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था, जो यूनियन के 15 गणराज्यों में रूस के बाद सबसे मजबूत था। 1991 में ये अलग देश बना, लेकिन रूस अब दोबारा से Soviet Union की ताकत हासिल करने में जुटा है। इसमें यूक्रेन उसके लिए सबसे अहम है, भौगोलिक, आर्थिक और सुरक्षा की दृष्टि से भी। कभी लेनिन ने यूक्रेन को रूसी साम्राज्य का सिर बताया था और कहा था कि इसके कटने का मतलब है कि यह साम्राज्य सिर विहीन हो जाएगा। इसलिए रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने काफ़ी अरसे तक यूक्रेन में अपने कठपुतली राष्ट्रपति बनाए रखे। पूर्व राष्ट्रपति यानुकोविच के शासन ने 2008 से ही रूस को नाटो का सदस्य बनने से रोक रखा था, लेकिन ज़ेलेंस्की के राज में पुतिन ऐसा नहीं कर पाए और यूक्रेन नाटो की सदस्यता पाने के लिए जी जान लगाए रहा। यहाँ एक दिलचस्प तथ्य ये भी है कि अपनी सुरक्षा की उम्मीद में यूक्रेन जिस नाटो का सदस्य बनने के लिए बेताब रहा, उसने भी जंग के हालात में आंखें फेर ली और सेना भेजने से कदम पीछे खींच लिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ज़ेलेंस्की वोलोदिमीर को अमेरिका ने सुरक्षित निकालकर पनाह देने का प्रस्ताव दिया है, जिसे ज़ेलेंस्की ने न सिर्फ खारिज कर दिया बल्कि कड़ी प्रतिक्रिया भी दी है। उन्होंने कहा कि हमें पनाह की नहीं, हथियारों की ज़रूरत है, हम अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे।